Hello everyone, welcome to Shameem's kitchen. आज हम बना रहे हैं चिकन मोमोज़ स्ट्रीट स्टाइल में। वैसे तो इसकी बहुत सी वैरायटीज़ हैं मार्केट में, लेकिन आज हम इसे आसान तरीके से बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मोमोज़ बनाने के लिए एक बोल में एक कप मैदा ऐड करेंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे और अब इसे मिक्स कर लेते हैं और इसमें थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालकर सॉफ्ट आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं गूँथना है। और अब डो रेडी हो गया है और अब इसके ऊपर हाफ़ टी स्पून ऑयल अप्लाई कर देंगे और इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। और अब मोमोज़ की स्टफिंग के लिए एक पैन में दो टीस्पून बटर ऐड करेंगे और बटर के मेल्ट हो जाने के बाद इसमें एक टीस्पून बारीक कटा हुआ गार्लिक ऐड करेंगे। इसी के साथ एक टीस्पून बारीक कटा हुआ जिंजर ऐड करेंगे और कुछ सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे, जिससे इनका फ्लेवर जो है बटर में रिलीज़ हो जाएगा। और अब अदरक लहसुन अच्छी तरह से भुन चुके हैं तो फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। अब इसमें 500 ग्राम चिकन कीमा ऐड करेंगे। ये चिकन ब्रेस्ट का एक बड़ा पीस था जिसे वॉश करने के बाद हमने चॉपर में डालकर बारीक कीमा बना लिया है। और अब इसके बाद वन टीस्पून Soya Sauce ऐड करेंगे। इसी के साथ दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ कैरेट ऐड करेंगे। अब डाल देते हैं दो टेबलस्पून स्प्रिंग अनियन और इसके बाद ऐड करेंगे दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसके बाद हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसी के साथ ऐड कर देते हैं टू टीस्पून शेज़वान सॉस। और अगर शेज़वान सॉस अवेलेबल नहीं है तो ग्रीन चिली सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करेंगे और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से मोमोज़ का स्टफिंग तैयार हो गया है। और 10 मिनट के बाद डो को एक बार और नीट कर लेते हैं और इसमें से छोटा सा पीस तोड़ लेंगे और मोमोज़ का शीट बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये जो शीट है इसे बहुत ज़्यादा पतला या मोटा नहीं बेलना है। और अब शीट के चारों तरफ पानी लगा देंगे और बीच में एक टेबल स्पून स्टफिंग रख देंगे। और अब इसे फोल्ड कर लेंगे जिस तरह से हम गुजिया बनाकर तैयार करते हैं। और जो इसकी साइड्स हैं उसे हम इस तरह से प्रेस करते हुए अच्छी तरह से सील कर लेंगे, जिससे स्टीम करते वक्त ये खुलेगा नहीं। और अब एक किनारे को पकड़कर दूसरे किनारे से इस तरह से स्टिक कर देंगे। तो इस तरह से हमारा मोमोज़ बनकर तैयार हो गया है। आप अपनी पसंद से कोई सा भी शेप बना सकते हैं जिसे आपको बनाने में आसानी हो। और अब इसके बाद अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें मोमोज़ को स्टीम कर सकते हैं, नहीं है तो आप इस तरह की कढ़ाई ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। और यहाँ पर हमने एक स्ट्रेनर रख दिया है और अब इसे ग्रीस कर लेते हैं जिससे मोमोज़ स्टिक नहीं होंगे। और अब एक एक करके सभी मोमोज़ को कुछ डिस्टेंस पर रख देना है।
और बाकी बचे मोमोज़ को हम गैस की दूसरी तरफ स्टीम कर लेंगे। और अब इसे कवर कर देते हैं और 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम इसे स्टीम कर लेंगे। और इसी दौरान हम इसका एक बहुत ही टेस्टी सॉस बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए एक पैन में हमें 2 टेबलस्पून ऑयल ऐड करना है। और अब तेल गरम हो गया है तो इसमें 1 टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। और अब लहसुन को इसका कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेना है। लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। और अब आप देख सकते हैं कि गार्लिक का कलर चेंज हो गया है, इसका फ्लेवर ऑयल में आ गया है। तो इस वक्त हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम स्ट्रेनर से इसे छान लेंगे। अब इसमें half teaspoon chilli flakes add कर देते हैं। इसी के साथ 1 teaspoon fine chopped garlic add करेंगे। अब इसमें 1 टीस्पून वाइट विनेगर ऐड करेंगे। और अब डाल देते हैं 1 टीस्पून सेसमी सीड्स। इसके बाद डाल देना है 1 टीस्पून Spring Onion, 1/4 टीस्पून नमक शामिल करेंगे। इसके बाद डाल देना है 1 टेबलस्पून टोमेटो केचप। और अब इसे थोड़ा सा रनी करने के लिए इसमें 1 टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस सॉस को जब आप मोमोज़ के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। और इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब ये बेहतरीन सा सॉस रेडी हो गया है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और अब मोमोज़ को स्टीम होते हुए 15 मिनट हो चुके हैं और जो इसके अंदर चिकन है वो भी अच्छी तरह से टेंडर हो गया है। और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप इसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सभी मोमोज़ को एक प्लेट में निकाल लिया है और इसके बाद जो हमने सॉस तैयार किया था इसके ऊपर डाल देंगे। तो इस तरह से Street Style Chicken Momos आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। और वेज मोमोज़ की रेसिपी भी हमने अपने चैनल पर शेयर किया है। अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक शेयर कर दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।